Hello and welcome back to my channel. तो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे हमारा क्लास नाइन का सेकंड पोएम जिसका नाम है विंड। तो पोएम जो मैं पहले ही एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, तो आज हम लोग उसका क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, ठीक है। जिस किसी ने भी वीडियो नहीं देखा, पोएम का एक्सप्लेनेशन नहीं देखा, वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे जाकर देखिए, मैं लिंक दे दूंगी, ठीक है। तो वहाँ से जाकर आप लोग इजीली देख सकते हैं और वो पोएम देखने के बाद ही आप लोगों को समझ में आएगा कि क्वेश्चन आंसर में क्या एंड क्यों किस लिए कहा गया है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, what are the things the wind does in the first stanza. पूछा जा रहा है कि पहले स्टेंजा में जो विंड है वो क्या करते हैं, ठीक है, वो क्या क्या चीज़ें करते हैं। In the first stanza, the poet say the wind break the shutters of the window, scatters the paper, throw down the book on the shelf, tore the pages of the book, bring rain and also crumbling house. तो पहला स्टेंजा में जो पोइट है वो बताते हैं कि विंड क्या करता है, जब भी विंड आता है, जब भी हवा आता है, तो वो क्या करते हैं, जितने भी विंडोज़ की जो आप कह सकते हो कि जो शटर है ना, उसे क्या कर देते हैं, वो तोड़ देता है, ठीक है। और जो पेपर्स होते हैं उसे क्या करता है, वो फाड़ देता है, ठीक है। और उसके बाद में जितने भी बुक सेल्फ पे, मतलब जो होते हैं ना बुक रखने वाले अलमीरा या सेल्फ जो होते हैं, वहाँ से सारे के सारे बुक्स को वो नीचे गिरा देता है, ठीक है। और उसके बाद में जो बुक्स के पेजेस होते हैं उसे भी वो क्या करता है, टोर कर देता है, मीन्स फाड़ देता है, ठीक है। और वो आप लोग सोचोगे कि विंड मीन्स हवा कैसे पेजेस फाड़ेगा। आप लोगों ने कभी भी देखा होगा कि अगर हम लोग कुछ भी पेपर रखते हैं या कुछ भी बुक्स हो, इतनी ज़ोर से कभी-कभी हवा आती है ना कि हमारे जो पेजेस है वो क्या हो जाते हैं, इधर उधर बिखेर से जाते हैं और उसी में वो जो पेजेस होते हैं वो फट भी जाते हैं, ठीक है। तो हम कभी-कभी बोलते भी हैं कि अरे ये हवा आके सब कुछ ख़राब कर दिया। और उसके बाद में फिर वो क्या करता है, वो बारिश भी लेकर आता है। और तो और इतना ही नहीं बल्कि वो जो हाउसेस होते हैं ना, जो कमज़ोर घर होते हैं, उसे भी वो क्या कर देते हैं, एकदम से बर्बाद कर देते हैं, ठीक है। तो पहले स्टेंजा में हमारे पोइट यही बताते हैं विंड के बारे में, ठीक है। तो अब चलते हैं हम लोग हमारा सेकंड क्वेश्चन में। What does the poet say the wind god winnows. Poet क्या बताते हैं विंड को गॉड विनोस के बारे में, ठीक है। मतलब जो विंड है, जो हवा है, उसे पोइट जो क्यों गॉड विनोस कहते हैं। The poet says that the wind god winnows those the people who are weak, crumbling houses, crumbling doors, crumble, crumbling rafters, crumbling wood, crumbling bodies, crumbling lives, crumbling hearts and then crushes them all. यहाँ पे पोइट बताते हैं विंड को, मतलब कि वो एक गॉड विनोस है, क्योंकि जो विंड है ना वो क्या करते हैं, जितने भी कमज़ोर पीपल्स होते हैं उसे ही वो क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है।
और उसके बाद में जितने भी कमज़ोर घर होते हैं उसे वो नुकसान पहुंचाते हैं, जितने भी कमज़ोर दरवाजे होते हैं उसे वो नुकसान पहुंचाते हैं, जितने भी कमज़ोर जो वुड से बने हुए चीज़ें होते हैं, ठीक है, चाहे वो चेयर हो चाहे वो टेबल हो, जितने भी कमज़ोर चीज़ से बने हुए हैं सारे के सारे चीज़ों को वो क्या करता है, बर्बाद कर देता है। उसके चाहे वो कमज़ोर किसी का ज़िंदगी हो या कमज़ोर किसी का शरीर हो या किसी का, अ, दिल हो, हर एक चीज़ को वो क्या करता है, विंड जो एकदम से ख़त्म कर देता है। अब यहाँ पे जो हमारे पोइट है ना, वो क्यों विंड को ही ऐसा कहते हैं, because यहाँ पे एक तरह से वो हमें बता रहे हैं कि अगर हम लाइफ में अपने आप को स्ट्रॉन्ग नहीं रखते हैं तो हमारे साथ क्या होगा। कोई भी एक होता है ना कि ये इंसान अपने आप को मजबूत नहीं रखा तो एक हवा का झोंका आया और सब सारा का सारा कुछ क्या कर दिया, बर्बाद कर दिया। लेकिन अगर वही चीज़ अगर स्ट्रांग हो तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है ना। तो वैसे ही हमारे पोइट जो बता रहे हैं, ठीक है। तो थर्ड वाले क्वेश्चन में फिर क्या पूछा गया है, What should we do to make friend with the wind. हमें क्या करना चाहिए ताकि हम विंड के साथ में दोस्ती बना के रखें, ठीक है। To make friends with the wind we must make ourselves strong by physically and mentally. हमें अगर विंड से, अगर हवा से अगर दोस्ती रखनी है, अगर दोस्ती करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना के रखना होगा, ठीक है। हम लोग दिमाग से भी अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखना पड़ेगा और हमें फिजिकली मतलब हम अपने शरीर से और दिमाग से दोनों से ही अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखना होगा, ठीक है। तभी हम विंड के साथ क्या कर सकते हैं, दोस्ती बना के रख सकते हैं। We need to build strong houses. और हमें क्या करना होगा, जो भी हम घर बनाते हैं उसे क्या करना पड़ेगा, बहुत मजबूती से बनाना होगा। With firm doors by doing all these things. और हमें क्या करना पड़ेगा, जितने भी घर के जो दरवाजे होते हैं वो बहुत ही मजबूत जो लकड़ियाँ होते हैं उससे बनवाना होगा, ठीक है। तभी जाके हम क्या कर सकते हैं, विंड के साथ दोस्ती बना सकते हैं। The wind will not harm us. और ऐसे करने से अगर हम अपने आप को मजबूत रखते हैं, अगर हम फिजिकली और मेंटली भी अगर हम अपने आप को स्ट्रांग रखते हैं, अगर हम मजबूत घर बनाते हैं, उसके दरवाजे मजबूत बनाते हैं, मजबूत लकड़ियाँ से बनाते हैं, तो इससे क्या होगा कि विंड जो है वो हमें नुकसान नहीं पहुँचाएगा, बल्कि वो हमारे और दोस्त बन जाएंगे। अब कैसे, अब विंड कैसे दोस्त बन सकता है, अब आप लोग खुद सोचो, ठीक है। अगर एक कमज़ोर चीज़ है, चाहे वो किसी का रिलेशन हो, चाहे वो किसी का आप कह सकते हो बॉडी से हो, अगर रिलेशन वीक है तो वो क्या होगा, ऑब्वियसली एक कहते हैं ना कि एक मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग, एक गलतफहमी हो या कुछ भी हवा का झोंका हो जिसके वजह से वो रिलेशन ख़राब हो जाता है। या फिर आप कह सकते हो कि अगर वो उसकी बॉडी बहुत ज़्यादा वीक है, ठीक है, तो उसे क्या होगा, एक हवा का झोंका आएगा, उसकी सारी की सारी जो भी बॉडीज की वीकनेस है वो एकदम से ख़त्म हो जाएगी, मतलब वो बर्बाद कर देगा उसे, ठीक है, उसके शरीर को बर्बाद कर देगा। और तो और अगर हम अपने दिमाग को मेंटली अगर हम लोग सही नहीं रखेंगे तो भी क्या होगा, हमारे हमारे लिए ही नुकसान होगा, है ना। तो ऐसे में हम अगर हमारे साथ सब कुछ गलत ही होते रहेगा तो हम हमेशा विंड को ही दोष ठहराएंगे। हम बोलेंगे कि अरे विंड नहीं आया, एक हवा का झोंका आया, सब कुछ बर्बाद कर दिया। लेकिन अगर हम इसी चीज़ को सुधार लें, अगर हम खुद ही स्ट्रांग बन के रहे तो विंड विंड चाहे भी तो वो कुछ नहीं कर सकता है ना। तो इससे हमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और ना ही विंड को कोई प्रॉब्लम होगी। इससे हम विंड के क्या हो पाएंगे, एक अच्छे दोस्त बन पाएंगे, ठीक है। कि जब कभी भी हवा आएगा तो हम खुश होंगे कि अरे विंड आया, ठीक है, बहुत अच्छा हवा लग रहा है, ये वो एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। लेकिन इसी चीज़ पे अगर विंड सब कुछ बर्बाद ही कर दिया, अगर आपके पेजेस को फाड़ दिया, अगर आपके सेल्फ से बुक को गिरा दे, तो हम सिर्फ क्या करेंगे, विंड को ही बोलेंगे कि देखो ये हवा आया और मेरा सारा का सारा चीज़ को क्या कर दिया, बर्बाद कर दिया, सारा का सारा चीज़ों को ख़राब कर दिया, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए हाँ, पोइट हमें बता रहे हैं कि अगर हम खुद को ऐसे करके रख सकते हैं, फिजिकली मेंटली हर चीज़ से हम स्ट्रॉन्ग बना के रख सकते हैं, तो हम विंड के साथ क्या कर सकते हैं, दोस्ती बना के रख सकते हैं, ठीक है। तो फिर फोर्थ नंबर पे क्या है, what do the last four lines of the poem mean to you. अब पूछा जा रहा है कि जो पोएम के जो लास्ट चार लाइन है, ठीक है, पोएम में आप लोग जाके चेक कर लेना, पोएम में चार लाइन है जो आखिरी लाइन है, ठीक है। अब वहाँ से आप लोगों को क्या समझ में आ रहा है, वो पोएम से आप लोगों को क्या समझ में आता है, ठीक है। तो in the last four lines of the poem convey an important message to all the peoples that the wind blow out the weak fire and make the strong fire roar and flourish. That means if the thing is weak then the wind will sure become enemy to it to it and when the thing is strong the wind will become your friend. तो यहाँ पे कहते हैं कि जो पोएम का चार लाइन है उससे हमें पोइट जो ये मैसेज देना चाहते हैं कि ठीक है, जितने भी पीपल्स है ना, ठीक है, जितने भी पीपल्स होते हैं हर किसी को ये मैसेज देना चाहते हैं कि जो विंड है वो हमेशा ही एक कमज़ोर चीज़ों पे ही अटैक करता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बताया गया है कि अगर एक, अ, फायर हो, अगर कहते हैं ना कि एक छोटा सा फायर, अगर कहीं पे आप छोटा सा आग जला के रखो और उसमें अगर आप क्या करोगे, ज़रा सा हवा का झोंका आएगा तो वो क्या होगा, आग जो एकदम से बुझ जाएगा ना। लेकिन इसी जगह पे अगर आप किसी फॉरेस्ट में हो या कोई बहुत बड़ा, आप लोगों ने नोटिस भी किया होगा किसी का घर जल जाता है, ठीक है, तो आग चारों तरफ फैल जाते हैं ना। और उस चीज़ पे अगर आप एक दो जग या एक दो मग अगर पानी भी डालती है तो वो क्या होता है, वो और भड़क जाता है, वो कम नहीं होता बल्कि और ज़्यादा भड़क जाता है, ठीक है। तो अब आप लोग खुद यहाँ से देख लो कि आग दोनों तरफ है, एक है जो बहुत कम है, ठीक है, और एक है जो बहुत ज़्यादा है। तो हवा तो इक्वली ही है ना, तो एक बार जब हवा आया तो वो क्या हुआ, आग को बुझा दिया, ठीक है। और, और एक बार जब हवा आया तो वो जो ज़्यादा वाला आग है जहाँ पे, वहाँ पे वो क्या हुआ, और भड़क गया, कम नहीं हुआ। तो इसी से पता चलता है कि विंड भी स्ट्रॉन्ग चीज़ को देखता है, ठीक है। अगर वो वीक है तो उसे वो और क्या करता है, एकदम ही वीक बना देता है। अगर वो स्ट्रांग है तो वो उस चीज़ को क्या करेगा, बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा और ना ही वो कुछ किसी का बर्बाद कर पाएगा, ठीक है। तो इसलिए हमसे पोइट कहते हैं कि अगर आप अपने आप को वीक बना के रखोगे तो यहाँ पे जो विंड है वो ज़रूर आपका दुश्मन ही बनेगा, लेकिन उसी जगह पे अगर आप हर चीज़ों को स्ट्रॉन्ग बना के रखोगे तो विंड एक दिन आपका श्योर क्या बन जाएगा, दोस्त बन जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन आंसर के एक्सप्लेनेशन समझ में आए हो और शायद कहीं ना कहीं डाउट्स भी हो तो प्लीज़ आप लोग जाके वीडियो ज़रूर देखिए विंड पोएम का एक्सप्लेनेशन। जब तक वो नहीं देखेंगे आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। तो पोएम को अच्छे से आप लोग समझें और कुछ भी डाउट हो आप लोग मुझसे क्लियर कर सकते हो। So thank you so much. अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।